Subscribe the channel and press the bell icon. हाय मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी। आज इस लेक्चर में हम लोग सब जानेंगे क्या होता है Transformer, क्या होता है Voltage Transformation Ratio, ठीक है, और साथ ही साथ जानेंगे क्या होता है Transformer का रेटिंग, ठीक है। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ और वीडियो पसंद आने पे ज़रूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए बढ़ते हैं। Transformer क्या होता है? Transformer एक हमारा स्टैटिक डिवाइस होता है। स्टैटिक डिवाइस क्यों होता है? क्योंकि ये रुका हुआ डिवाइस होता है, इस मोटर की तरह ये घूमता हुआ नहीं होता है, ठीक है। तो ये हम Transformer क्या होता है? एक हमारा स्टैटिक पीस ऑफ इक्विपमेंट होता है जो आइदर यूज होता है रेजिंग और lowering the voltage of an AC supply, किसके साथ? Corresponding decrease and increase in current. समझे बात को, समझे? और इसके साथ ही साथ इसमें क्या होता है, दो वाइंडिंग होता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी। और कहाँ पे वुंड होता है? वो वुंड होता है लैमिनेटेड मैग्नेटिक कोर में। समझे बात को? ये क्या करता है, Transformer एसी पावर को ट्रांसमिट करता है। कहाँ से? प्राइमरी से। कहाँ से? प्राइमरी से सेकेंडरी, ठीक है। और ये क्या होता है, ये सारा जो काम होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे होता है। किस, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का प्रिंसिपल कौन दिया था? फराडे, ठीक है। तो हमारे पास सपोज कीजिए ये एक Transformer है, ठीक है, जिसमें ये हमारा कोर है, ठीक है, ये Transformer कोर है पूरा, ठीक है। इधर हम लोग सब वाइंडिंग किए हुए हैं और इधर भी वाइंडिंग किए हुए हैं, ठीक है। कहाँ पर ये वाइंडिंग किया हुआ है? कोर पे। और अगर हम लोग सब इस तरफ से एसी सप्लाई डालते हैं तो ये हो गया हमारा क्या, प्राइमरी। और इधर अगर हम लोग सब लोड को कनेक्ट करते हैं तो ये हो गया हमारा सेकेंडरी, ठीक है। अब क्या होता है कि जैसे ही हम लोग सब अल्टरनेटिंग voltage अप्लाइड करते हैं किधर, प्राइमरी साइड, तो हमारा एक अल्टरनेटिंग फ्लक्स फाई वो क्या हो जाता है, वो सेटअप हो जाता है। और वो क्या करता है, लिंक करता है किधर, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों को। और उसके कारण क्या होता है, इंड्यूस होता है ईएमएफ। क्या, E1, इसको हम लोग सब ईपी भी बोल सकते हैं, और E2 जिसको हम लोग सब ईएस भी बोल सकते हैं। ये दोनों इक्वल होता है, ठीक है। E1 और E2 equal नहीं होता है। E1 और E2 equal तभी हो सकता है जब नंबर ऑफ टर्न्स दोनों का इक्वल हो। वो अब हम लोग सब थोड़ी देर में जानेंगे, समझे बात को। अब हमारा जो ये जो used either as rising, raising और लोअरिंग द एसी सप्लाई, इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारा प्राइमरी साइड अगर जो voltage है वीपी वो बड़ा हुआ सेकेंडरी साइड से, तो इसको हम लोग सब step down बोलेंगे Transformer. और हमारा अगर सेकेंडरी साइड का voltage प्राइमरी साइड के voltage से ज़्यादा हुआ तो इसको हम लोग सब स्टेप क्या बोलेंगे, step up transformer बोलेंगे। समझे बात को? हम्म? अब क्या होता है कि जब हमारा फ्लक्स जनरेट हुआ, हमारा E1 और E2 निकल गया, और ये कहाँ से निकल रहा है, according to Faraday law of electromagnetic induction. समझे बात को? और E1 और E2 ये क्या है, प्राइमरी और सेकेंडरी साइड का ईएमएफ है रिस्पेक्टिवली, ठीक है। तो हमको Faraday according to, according to Faraday Law of electromagnetic induction हमको ये बताता है कि जो हमारा ई वन जो प्रोड्यूस हुआ, जो कुछ नहीं, क्या है हमारा ई पी है, है ना। ये क्या है, ये है minus N one rate of change of flux with time, ठीक है। उसी तरह से हमारा सेकेंडरी साइड का जो ई एम एफ है ई टू, ये हो जाएगा minus N two D phi by D T. ये इक्वेशन वन, ये इक्वेशन टू, दोनों को हम लोग सब डिवाइड कर देंगे तो ये हमको कुछ इस तरह से देख, E P divided by E S equals to हमारे को क्या E one divided by E two equals to क्या N one divided by N two दे करके जाएगा। समझो बात को, ये बहुत ही आसान है। आपको दो चीज़ इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है वो याद रखना है, क्या कि जो ट्रांसफॉर्मेशन एक्शन जो होता है वो based on the law of electromagnetic induction होता है, ठीक है। पहला क्या ई एम आई पे बेस्ड होता है, ये कौन दिया था, फराडे भाई साहब ने दिया था, ठीक है, और इसको फराडेज लॉ भी बोलते हैं, ठीक है। सेकंड, ये प्राइमरी साइड अगर आप लोग सब देखिएगा, प्राइमरी साइड और सेकेंडरी साइड, ठीक है, इस दोनों के बीच में कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं किया हुआ है, ठीक है। बट यहाँ पर क्या होता है कि पावर ट्रांसमिट होता है कहाँ से, प्राइमरी से सेकेंडरी, ठीक है। और क्या होता है, और ये होता है कि हमारा जो फ्रीक्वेंसी होता है उसमें कोई चेंज नहीं आता है। कहाँ पे चेंज आता है, voltage में। Voltage बढ़ सकता है और उसके साथ कॉरस्पॉन्डिंग चेंज आ सकता है करंट में, ठीक है। जब हम लोग सब TransformationRatio जानेंगे तो उसमें हमको करंट और voltage और नंबर ऑफ टर्न्स का रिलेशनशिप पता चल जाएगा। समझो बात को। तो चलिए बढ़ते हैं rating of transformer. Transformer का रेटिंग क्या होता है, हमको क्या पता है कि Transformer जो हमारा आइडियल Transformer होता है, ठीक है, उसमें तो आप चाहे कितना भी करंट डाल दो, कितना भी voltage डाल दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जो प्रैक्टिकल Transformer होते हैं उनके लिमिट होते हैं, ठीक है, voltage के लिमिट होते हैं, ठीक है, और करंट का लिमिट होता है, ठीक है। Voltage का लिमिट क्यों होता है, इंसुलेशन, इंसुलेशन प्रॉब्लम के कारण, ठीक है। और जैसे voltage बढ़ेगा इंसुलेशन उतना ही, उतना ही लगाना पड़ेगा। और करंट के साथ क्या होता है, करंट में हमारा क्या होता है, हीटिंग प्रॉब्लम। जैसे जैसे करंट बढ़ेगा वैसे वैसे हीटिंग प्रॉब्लम भी हमको महसूस होगा, ठीक है। ये, ये दो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। और हमको ये पता है कि क्या होता है, प्राइमरी से सेकेंडरी क्या होता है, same power transmit, same power क्या होता है, ट्रांसमिट होता है, ठीक है। क्या चीज़ के बिना, without any change in frequency, ठीक है, without any change in frequency. तो इसका मतलब ये हुआ कि पावर सपोज करते हैं कि वी वन आई वन है और उसका कोई पावर फैक्टर है, ठीक है, प्राइमरी साइड का। उसी तरह से हम लोग सब सेकेंडरी साइड का पावर लिखेंगे तो वी टू आई टू और उसका पावर फैक्टर, पावर फैक्टर तो सेम रहेगा, पावर फैक्टर कट जाएगा, लेकिन बचेगा क्या हमारे पास, V one divided by V two equals to I two by I one. समझो बात को। अब हमको ये देखने में मिल रहा है कि ये जो वी वन आई वन है वो वी टू आई टू के इक्वल है। That means इसका, इसका यूनिट क्या, वोल्ट, और करंट का यूनिट क्या, एम्पेयर। तो हमारा जो Transformer का रेटिंग होता है वो होता है किसमें, वोल्ट एम्पेयर में, समझे बात को? इसलिए हम लोग सब जनरली देखते हैं हमारे पास क्या लिखा होता है, के वी ए या एम वी ए transformer का रेटिंग, transformer का रेटिंग, ठीक है। के का मतलब किलो, एम का मतलब मेगा, समझे बात को? इसलिए हम लोग सब transformer का रेटिंग को हमेशा वी ए में डिनोट करते हैं। समझ में आया? बहुत ही आसान है। तो चलिए जानते हैं कि क्या होता है transformation ratio. Transfer function, transfer function generally क्या चीज़ होता है? आउटपुट बाय इनपुट। वही फंडा यहाँ पे भी हमको अप्लाई करना है, voltage transformation ratio. That means हमको क्या करना है, सेकेंडरी साइड जो ईएमएफ जनरेट हुआ और उसका रेशियो निकालना है किसके साथ, प्राइमरी साइड जो ईएमएफ इंड्यूस्ड हुआ, ठीक है। ये अभी हम लोग सब कुछ देर पहले देखे ये क्या होता है, N two divided by N one, और इसी को हम लोग सब के बोलते हैं, और यही हमारा के क्या है, Voltage Transformation Ratio, और इसको हम लोग सब किससे डिनोट करते हैं, के से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब क्या होता है for ideal transformer, ideal transformer में क्या होता है कि हमारे पास कोई भी किसी भी तरह का वोल्टेज ड्रॉप नहीं होता है वाइंडिंग में। वोल्टेज ड्रॉप नहीं होने के कारण हमारे पास क्या हो जाता है, E one equals to V one हो जाता है, और साथ ही साथ क्या हो जाता है, ई टू इक्वल्स टू हमारा वी टू होता है। तो हमारे पास ये ऊपर वाला एक्सप्रेशन अब टूट करके क्या बन जाएगा, अब टूट करके बन जाएगा क्या, V two divided by V one equals to E two divided by E one equals to N two divided by N one equals to K, ठीक है। के हमारा Transformation Ratio है। समझ में आया? अब हमारे पास ये भी पता है, दूसरा कंडीशन आइडियल ये पहला था, ठीक है, और हमको ये पता है कि कोई भी लॉस नहीं होता है, ठीक है। Transformer में, आइडियल transformer में किसी भी तरह का जब लॉस नहीं होता है तो हमारा जो इनपुट और आउटपुट का जो वोल्ट एम्पेयर होता है वो इक्वल होता है। अभी थोड़ी देर पहले बताए थे कि वी वन आई वन फिर पावर फैक्टर रहेगा, फिर equals to V two I two, फिर पावर फैक्टर रहेगा, पावर फैक्टर तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा क्या हमारे पास वोल्ट एम्पेयर। दैट मीन्स हमारे पास क्या बचेगा, V one I one equals to V two I two, ठीक है। अब इसको अगर हम लोग सब तोड़ देंगे तो ये हो जाएगा I two divided by I one equals to V one divided by V two equals to one by K. अब हमको ये पता चल रहा है कि हमारा क्या क्या रिलेशन निकल रहा है। रिलेशन हमारा पहला ये निकल रहा है कि हमारा number of turns, number of turns जितना रहेगा उसके डायरेक्टली proportional रहेगा वोल्टेज, ठीक है, या ईएमएफ, ठीक है, और साथ ही साथ inversely proportional किसके रहेगा, करंट के, समझे। तो ये आपको याद रखना है, समझे बात को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जाना, ठीक है। और transformer पे वीडियो चाहते हैं तो बने रहिए, पर डे लगभग पर डे वीडियो अपलोड होते रहेंगे। Thank you for watching.